गाड़ी की battery दो तरह की होती है। नंबर एक, सील्ड battery, जिसमें लिक्विड रिफिलिंग नहीं करनी पड़ती, मेंटेनेंस फ्री battery बोलते हैं इनको। और नंबर दो, जिसमें तीन से चार महीने में एक बार लिक्विड रिफिलिंग करनी पड़ती है। और इसकी मेंटेनेंस में सिर्फ पाँच मिनट ही लगते हैं और दो ही काम करने होते हैं। Number one, visual inspection. Number two, electrolyte level check. Visual inspection में हमें ये देखना होता है कि battery में कहीं कोई डैमेज या लीकेज तो नहीं है, या battery कहीं से फूली हुई तो नहीं है। अगर ऐसा कुछ है तो battery को रिप्लेस कर लीजिए। और अगर वायर में या टर्मिनल में कहीं कोरिजन है तो इसको अच्छे से साफ़ कर लें,
या तो किसी कपड़े से या वाटर प्रेशर से।
वैसे नॉर्मली battery में कोरिजन नहीं होती है, और अगर हो रही है तो इसका मतलब कि या तो आपने इसमें पानी ज़्यादा डाल दिया है या battery अच्छी क्वालिटी की नहीं है। battery में इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन होता है, जिसका लेवल अगर कम हो जाए तो हमें इसमें डिस्टिल्ड वाटर डालना पड़ता है। और डालने के लिए सबसे पहले हम इस कवर को खोल लेंगे, जो कि आठ नंबर की चाबी या प्लायर से खुलेगा। battery के ऊपर स्क्रूज को खोलने के लिए अगर स्पेशल स्क्रू ड्राइवर नहीं है तो आप कॉइन से भी इसको खोल सकते हैं। खोलने के बाद आप इलेक्ट्रोलाइट का लेवल चेक कर लीजिए, अगर सही है तो इसको वापस बंद कर दें और तीन से चार महीने में फिर से इसको एक बार चेक करें। और अगर लेवल कम हो गया हो तो इसमें फिलर ट्यूब या सिरिंज की मदद से डिस्टिल्ड वाटर और ऐड कर देंगे। और अगर फिलर ट्यूब या सिरिंज नहीं है तो आप फनल यानी कीप की मदद से भी इसमें वाटर ऐड कर सकते हैं। और वाटर डालते टाइम आपको जग प्लास्टिक का ही यूज़ करना है, आपको कोई मेटेलिक जग या गिलास का यूज़ नहीं करना है, ताकि गलती से भी करंट ना लगे। लेकिन इससे कई बार पानी ज़्यादा डल जाता है और कई बार ओवरफ्लो भी हो जाता है। ये मैंने जानबूझकर इसको ज़्यादा भरा है। अगर ऐसी गलती आपसे भी हो जाती है तो फिलर ट्यूब या सिरिंज की मदद से एक्स्ट्रा सॉल्यूशन को वापस निकाल लें, क्योंकि हमें वाटर उतना ही डालना है जिससे इसकी प्लेट्स सॉल्यूशन में अच्छी तरह डूब जाएं। क्योंकि जब battery यूज़ में होगी तब वो हीट होगी और हीट होने के बाद इसका सॉल्यूशन जो हमने ज़्यादा डाल दिया था वो ओवरफ्लो हो जाएगा। और ओवरफ्लो होने के बाद ये जहाँ भी गिरेगा बॉडी के ऊपर, वहाँ से पेंट को और बॉडी को पूरी तरह ख़राब कर देगा। ये देखिए, मेरा ये ओवरफ्लो होने के बाद गाड़ी की बॉडी पूरी डैमेज हो गई है, गलनी शुरू हो गई है। ये battery के नीचे का हिस्सा है। तो battery में पानी डालना भी एक केयरफुली करने वाला काम है। पानी डालने के बाद कॉइन की मदद से वापस टाइट बंद कर दें और इसके कवर को भी जैसे खोला था वैसे वापस फिट कर दें।